Hello everyone, welcome again in learn with dhritiman. बच्चों आज हम करने जा रहे हैं Class-8 का चैप्टर नंबर 5, जिसका नाम है खनिज संसाधन और खनिज एवं ऊर्जा संसाधन। बच्चों देखिए, ये चैप्टर भी बड़ा है तो इसको भी मैं दो पार्ट में करूंगा और दूसरा भी वीडियो आपका थोड़ा सा लेट हो गया था, उसका कारण था कि मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं था। तो चलिए मैं कोशिश करूंगा कि रेगुलर हम कर सकें और जनवरी में ये जो पूरा geography का जो 10th तक का है उसको हम कंप्लीट कर लें। तो चलिए बिना देरी के हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, अयस्क किसे कहा जाता है? अयस्क किसे कहा जाता है? अयस्क किसे कहा जाता है? खनिज और अन्य अवयवों के मिश्रण को अयस्क कहा जाता है, या फिर दूसरी भाषा में या फिर सामान्य भाषा में कहा जाए तो जब हम किसी पर्टिकुलर किसी एलिमेंट को खोजते हैं तो वो इम्प्योर फॉर्म में, जो नेचुरल फॉर्म में जब मिलता है तो निश्चित रूप से उसमें बहुत सारी इम्प्योरिटीज होती हैं, बहुत सारी अशुद्धियां होती हैं, तो उनके वो उसके अलावा जो चीज़ें उसके साथ मिलती हैं तो जो ऐसा सम्मिलित रूप जो दिखाई हमें देता है जिसमें खनिज और अन्य अवयव भी होते हैं, उनको क्या कहा जाता है? अयस्क कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खनिजों को मुख्यतः कितने प्रकार से विभाजित किया जाता है? खनिजों को मुख्यतः कितने प्रकार से विभाजित किया गया है? तो देखिए, खनिज जो हैं वो धात्विक, अधात्विक और ऊर्जा खनिजों में विभक्त किए गए हैं। धात्विक खनिजों को आगे लौह और अलौह धात्विक खनिजों में भी विभक्त किया गया है, यानी लौह धात्विक खनिज और अलौह धात्विक खनिज, है ना, और दूसरा अधात्विक खनिज और ऊर्जा खनिज। तो मुख्यतः कितने भागों में है? तीन भागों में है, धात्विक खनिज, अधात्विक खनिज और ऊर्जा खनिज। इस प्रकार ये तीन भागों में विभक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धात्विक खनिज किसे कहते हैं? धात्विक खनिज किसे कहते हैं? किसे कहते हैं? धातु आधिक्य खनिज को। इसका मतलब क्या होता है? ऐसे खनिज जिसमें धातु की अधिकता हो वो धात्विक खनिज कहलाते हैं, यानी धातु का अधिकता जिसमें हो वो खनिज धा-, धात्विक खनिज कहलाते हैं। ऐसे खनिज जिनमें धातु की अधिकता हो क्या कहलाते हैं? धात्विक खनिज कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट और सेडेराइट ये किस प्रकार के अयस्क हैं? हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, लिमोनाइट और सीडेराइट ये किस प्रकार के अयस्क हैं? किस प्रकार के अयस्क हैं? ये हैं लौह धातु अयस्क, ये लौह धातु अयस्क हैं, ये इसके उदाहरण हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बॉक्साइट अयस्क किस तत्व से संबंधित है? बॉक्साइट अयस्क किस तत्व से संबंधित है? इसमें से कौन सा एलिमेंट निकाला जाता है? तो वो है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम को निष्कर्षण यानी निकाला जाता है किससे? बॉक्साइट अयस्क से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चूना पत्थर, घिया पत्थर, बलुआ पत्थर और रॉक फॉस्फेट किस प्रकार के खनिज हैं? चूना पत्थर, घिया पत्थर, बलुआ पत्थर और रॉक फॉस्फेट किस प्रकार के खनिज हैं? तो ये हैं आपके अधात्विक खनिज। ये सभी क्या हैं? ये सभी आपके अधात्विक खनिज के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अभ्रक, जिप्सम, संगमरमर और ग्रेनाइट किस प्रकार के खनिज हैं? अभ्रक, जिप्सम, संगमरमर और ग्रेनाइट किस प्रकार के खनिज हैं? तो देखिए ये कौन से खनिज हैं? ये अधात्विक खनिज हैं। कौन से? ये किस प्रकार के खनिज हैं? अधात्विक खनिज हैं। अधात्मिक खनिज क्या होता है? जिसमें अधातुएं पाई जाती हैं, जिसमें धातुएं नहीं पाई जाती हैं, ऐसे खनिज क्या कहलाते हैं? अधात्विक खनिज हैं। और ये किसके उदाहरण है? अभ्रक, जिप्सम, संगमरमर, ग्रेनाइट, ये सभी अधात्विक खनिजों के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, यूरेनियम और थोरियम किस प्रकार के खनिज के उदाहरण हैं? कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, यूरेनियम और थोरियम किस प्रकार के खनिज के उदाहरण हैं? ये उदाहरण हैं आपके ऊर्जा खनिजों के। ऊर्जा खनिज के उदाहरण हैं क्योंकि इनसे हमें ऊर्जा प्राप्त होती है किसी न किसी प्रकार से। सो यूरेनियम और थोरियम कैसे हैं? यूरेनियम थोरियम दोनों ही दोनों रेडियो एक्टिव मटेरियल हैं, यानी रेडियो एक्टिव पदार्थ हैं, रेडियो सक्रिय पदार्थ हैं ये, ठीक है, यूरेनियम और थोरियम। और ये सभी क्या हैं? कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस और यूरेनियम और थोरियम, ये सभी खनिज हैं, ऊर्जा खनिज कहलाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खनिज निष्कर्षण विधियों को सामान्यतः कितने प्रकार में वर्गीकृत किया जाता है? खनिज निष्कर्षण विधियों को सामान्यतः कितने प्रकार में वर्गीकृत किया जाता है? निष्कर्षण का मतलब क्या है? निकालना। खनिजों को निकालने की जो विधि है उसको कितने प्रकार में विभक्त किया गया है? तो उसको मुख्यतः तीन विभागों में विभक्त किया गया है, खनन, प्रवेधन और आखनन। खनन क्या है? खनन को भी दो भागों में, एक विवृत खनन और एक कूपकी खनन, और प्रवेधन और आखनन। इस तरीके से खनन, प्रवेधन और आखनन, ये तीन प्रकार से इसमें विभक्त किया गया है। इनमें अंतर क्या है? चलिए आगे देखते हैं आगे के क्वेश्चंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जब खनिज निष्कर्षण ऊपरी सतह को हटाकर किया जाता है, ऐसा खनन किस प्रकार का खनन कहलाता है? यानी धरातल का थोड़ा सा हिस्सा खोदा और हमने अपने खनिज को निकाल लिया, तो ऐसा जो खनिज निष्कर्षण होता है उसको क्या कहा, कहा जाता है? उसको कहा जाता है विवृत खनन। क्या कहा जाता है? विवृत खनन कहा जाता है। जब हम धरातल की ऊपरी सतह को हटा लेते हैं, थोड़ा सा खोद लेते हैं और फिर जो खनिज निकालते हैं वो क्या कहलाता है? विवृत खनन कहलाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धरातल पर गहराई में पाए जाने वाले खनिजों के लिए किस प्रकार की खनन प्रक्रिया अपनाई जाती है? धरातल पर गहराई में पाए जाने वाले खनिजों के लिए किस प्रकार की खनन प्रक्रिया अपनाई जाती है? जब ऊपरी परत को थोड़ा सा खोदने पर कोई खनिज ना मिलता है तो हम उसको क्या करते हैं, बहुत ज्यादा खोदते हैं, एक बड़ा सा कुआँ बना लेते हैं, बड़ी बड़ी खानी खोद देते हैं। तो ये क्या है, ये कौन सा, किस प्रकार का खनन कहलाता है? ये कहलाता है कूप की खनन। आपको पता है कूप यानी क्या होता है? कूप यानी कुआँ होता है। तो कूप की खनन जिसमें हम धरातल में गहराई में पाए जाने वाले खनिजों के निष्कर्षण प्रक्रिया को अपनाते हैं जिस चीज के लिए, वो क्या कहलाता है? कूप की खनन कहलाता है। कौन सा खनन कहलाता है? कूप की खनन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धरातल में अत्यंत गहराई में पाए जाने वाले खनिजों जैसे पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस आदि के निष्कर्षण के लिए किस प्रकार का खनन किया जाता है? धरातल में अत्यंत गहराई में पाए जाने वाले खनिज जैसे पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस आदि के निष्कर्षण के लिए किस प्रकार का खनन किया जाता है? तो देखिए क्या होता है कि बहुत ज़्यादा गहराई पे अगर कोई चीज़ पाई जाए तो उसके लिए आप थोड़ी सी खान खोदना या फिर कुआँ खोदना वो संभव नहीं हो पाता, उससे खनिज निकालना। तो उसके लिए क्या किया जाता है, उसके लिए ड्रिलिंग की जाती है। क्या किया जाता है? ड्रिलिंग। तो प्राकृतिक गैस और पेट्रोलियम के लिए अक्सर क्या किया जाता है, ड्रिलिंग की जाती है। और इनको क्या बोलते हैं, इस क्रिया को प्रवेधन बोलते हैं। प्रवेधन, या इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, इस खनन की प्रक्रिया को प्रवेधन कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऐसे खनिज जो धरातलीय सतह पर ही मिल जाते हैं, ऐसे खनिज जो धरातलीय सतह पर ही मिल जाते हैं जैसे कि मिट्टी, इनके निष्कर्षण के लिए किस प्रकार की निष्कर्षण विधि का उपयोग किया जाता है? यानी इनका उपयोग करने के लिए हम इसको निकालते हैं तो किस प्रकार की विधि का उपयोग किया जाता है, क्या कहते हैं उस विधि को? उसको कहते हैं आखनन। क्या कहते हैं? आखनन। ऐसे खनिज जो धरातलीय सतह पर ही मिल जाते हैं उनके निष्कर्षण को आखनन विधि के द्वारा उपयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, खनिजों का अजायब घर किसे कहा जाता है? खनिजों का अजायब घर किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? राजस्थान को। राजस्थान को खनिजों का अजायब घर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सर्वाधिक खनिज भंडार किस राज्य में है? भारत में सर्वाधिक खनिज भंडार या कहा जाए भारत में सर्वाधिक खनिज भंडार कहाँ पाए जाते हैं? तो कहाँ पाए जाते हैं? झारखंड में पाए जाते हैं। भारत में जो सर्वाधिक खनिज भंडार हैं वो झारखंड राज्य में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में वोलेस्टोनाइट और जस्पर खनिज उत्पादन में किस राज्य का एकाधिकार है? भारत में वोलेस्टोनाइट और जस्पर खनिज उत्पादन में किस राज्य का एकाधिकार है? इसका एकाधिकार का मतलब क्या है यहाँ पे उत्पादन में? मतलब जो राज्य है उसके अंदर वोलेस्टोनाइट और जस्पर पूरी तरह वहीं पाया जाता है और भारत में कहीं नहीं पाया जाता। ऐसा कौन सा राज्य है जहाँ ये दोनों पाए जाते हैं? वो है राजस्थान। राजस्थान में वोलेस्टोनाइट और जस्पर पूरी तरह भारत में केवल राजस्थान के अंदर ही होता है, यानी भारत का 100% वोलेस्टोनाइट और 100% जस्पर राजस्थान के अंदर उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ताजमहल के निर्माण में उपयोग किए गए संगमरमर के पत्थर का उत्पादन किन खानों से किया गया था? ताजमहल के निर्माण में उपयोग किए गए संगमरमर के पत्थर का उत्पादन किन खानों से किया गया था? तो कौन सी खाने थी? मकराना की खाने थी वो। मकराना का पत्थर आपको पता है बहुत फेमस है। तो मकराना की खाने जो नागौर जिला में है राजस्थान के अंदर, वहां से ताजमहल के निर्माण में जो संगमरमर का उपयोग किया गया था वो कहाँ से लिया गया? मकराना की खाने जो कि नागौर जिले राजस्थान के अंदर स्थित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का कितना प्रतिशत जस्ता राजस्थान में मिलता है? भारत का कितना प्रतिशत जस्ता राजस्थान में उत्पादन होता है? तो कितना होता है? निन्यानवे प्रतिशत जो है भारत का जस, भारत में जितना जस्ता पैदा होता है उसका निन्यानवे प्रतिशत राजस्थान में पैदा होता है। ठीक है, और इसको और जो अगर देखते हैं तो एक सारणी देखते हैं राजस्थान की। तो राजस्थान आपको पता है वॉलेट वोलेस्टोनाइट और जस्पर तो पूरी तरह राजस्थान में ही पाए जाते हैं। जस्ता आपने देखा अभी निन्यानवे प्रतिशत, फ्लोराइड, जिप्सम और मार्बल भी यहाँ पर नब्बे प्रतिशत से ऊपर पाए जाते हैं। एस्बेस्टस, घिया पत्थर, सीसा, रॉक फास्फेट ये भी यहाँ के मुख्य पाए जाने वाले खनिज हैं राजस्थान के अंदर। चलिए, ये राजस्थान से संबंधित सारणी है, इस बात का याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में धात्विक खनिज कहाँ पाए जाते हैं? राजस्थान में धात्विक खनिज कहाँ पाए जाते हैं, यानी किन जिलों में पाए जाते हैं? तो देखिए इसके लिए एक डायरेक्टली एक सारणी दे, दे देख लेते हैं। सीसा जस्ता कहाँ पाया जाता है? भीलवाड़ा, उदयपुर और राजसमंद में। तांबा कहाँ पाया जाता है? झुंझुनू, सीकर, अलवर और डूंगरपुर में। लौह अयस्क कहाँ पाए जाते हैं? जयपुर, झुंझुनू, उदयपुर और भीलवाड़ा में। टंगस्टन कहाँ पाया जाता है? नागौर और सिरोही में। और चांदी भीलवाड़ा, उदयपुर और राजसमंद में पाए जाते हैं। ये कहाँ कहाँ पाए जाते हैं वो अभी आपने देखा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में अधात्विक खनिज किन जिलों में पाए जाते हैं? राजस्थान में अधात्विक खनिज किन जिलों में पाए जाते हैं? तो देखिए इसमें रॉक फॉस्फेट है वो उदयपुर, जैसलमेर और जयपुर। देखिए यहाँ पर जो खनिज दिए हैं ये मुख्यतः जो मुख्य मुख्य जो खनिज हैं केवल उनकी डिटेल्स यहाँ पर दी गई है जो बुक के अंदर अवेलेबल थी। चूना पत्थर चित्तौड़गढ़, सिरोही, नागौर, कोटा, बूंदी और जैसलमेर में। अभ्रक जो है भीलवाड़ा, अजमेर, उदयपुर और जयपुर में पाया जाता है। जिप्सम है बीकानेर, जैसलमेर, नागौर, बाड़मेर में है। घिया पत्थर आपका उदयपुर, भीलवाड़ा, डूंगरपुर और दौसा में पाया जाता है। वॉलेस्टोनाइट इसके बारे में बहुत पूछा जाता है और इसके ज़्यादा रिपीट तो नहीं हुआ है, लेकिन एक बार ये क्वेश्चन आ चुका है तो ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। सिरोही, अजमेर, उदयपुर और पाली में वॉलेस्टोनाइट पाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि राजस्थान में ही होता है वॉलेस्टोनाइट। इसी तरह लिग्नाइट, जिसको ये किसका वो है, कोयले का। कोई हमारे राजस्थान में जो सबसे उत्तम प्रकार का जो कोयले का खनिज पाया जाता है वो लिग्नाइट फॉर्म में पाया जाता है। और लिग्नाइट कहाँ मिलता है? बीकानेर, बाड़मेर और नागौर में। ये भी काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। संगमरमर राजसमंद, नागौर, उदयपुर, जयपुर और बांसवाड़ा। आपको पता है नागौर से ताजमहल, नागौर की कौन सी मकराना की खानों से क्या बना था? ताजमहल का निर्माण हुआ था। ग्रेनाइट कहाँ मिलता है? जालौर, जैसलमेर, पाली और सिरोही में। और बलुआ पत्थर जोधपुर, बूंदी, भीलवाड़ा, धौलपुर, कोटा और चित्तौड़गढ़ में। तो इसी के साथ आपका आज का होता है ये पार्ट समाप्त। मिलते हैं इसी चैप्टर के नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।